आईए अगला कुश्चिन देखते हैं इसी में हम लोग ये आप कह सकते हैं कि कुश्चिन देखके लग रहा है कि EM वेब का है एक सवाल EM वेब से हमेशा पूछता है जाई में में और आसान सा कुश्चिन होता है थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो आपासानी से कुश्चिन को solve कर पाएंगे कुश्चिन क्या कह रहा है तो पहला चीज ध्यान रखेगा कि अगर इलेक्टिक फिल्ड आई के डिरिक्शन में है तो magnetic field इसके ठीक perpendicular होना चाहिए तो या तो j होगा या k होगा तो सारे options में j दिया हुआ है तो यह direction चेक करने की ज़रूरत नहीं है दूसरी चीज कि दोनों का phase सेम होता है और यह z जो दिखा रहा ना वो बता रहा है कि जो velocity है वो z के direction में है ठीक है तो z होना चाहिए सब जगा kz है अब क्या ध्यान रखना है अगला point कि जो e0 by b0 का ratio है वो c के बराबर होता है तो b0 जो होगा हमारा वो e0 by c होगा राइट ना तो b0 जो होगा वो e0 by c कहीं दिया हुआ है क्या e0 by c इस वाले option में e0 into c दिया है e0 into c दिया हुआ है यहाँ पर e0 by c तो नीचे दिया है पर c से c अच्छा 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 इग्जाक्ली यहाँ पर थोड़ा सा correction है यह वाला c यहाँ पर ना होकर के इस तरह से दिया गिवर रहना चाहिए था राइट तो उस ही साब से देखेंगे थोड़ा सा correction है typing mistake है इसको आप लोग correct कर लिजेगा third option यहाँ पर सही लग रहा b equals to e0 by c cos omega t minus kz into j होना चाहिए check कर ले बिल्कुल सही answer है इसमें एक चीज़ और है आप दिचेगा कभी कभी direction पर question भी पूछ लेता है यह direction हम लोग कैसे decide करते हैं यहाँ पर i है, j है और यह z है जो की velocity का direction है, c का direction है इधर आपका electric field है, इस तरफ आपका magnetic field है हमेशा ध्यान रखेगा e cross b जब करते हैं e cross b करेंगे, तब यह sum constant into c मतलब e cross b को c का direction में होना चाहिए तो i cross j करने से k का direction यानि z का direction match करता है, तो इससे भी यह confirm हो रहा है कि j ही होना चाहिए कहीं कहीं, minus j भी हो सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखना था है, उसको स्रीप match करना रहे थे clear है? तोड़ा सा correction यहां पर भी है, यह omega होना है क्वार पर भी है